तो मैं आपके लिए ले आई हूँ चौकलेट ठंडाई गुंजिया चलिए अब हम इस रेसेपी को बनाना स्टार्ट करते हैं उससे पहले इसके इंग्रीडियन्स देख लेते हैं ठंडाई मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम अंजीर लेंगे एक बोल, मखाना एक बोल, सौफ एक बोल और पॉपी सीट्स दो टेबल स्पून, सिनिमन स्टिक चार से पांच, रोस पेटल तीन से चार टेबल स्पून, केसर एक टी स्पून, इलाइची पाउडर दो टेबल स सबसे पहले हम ठंडाई मसाला बनाएंगे और इसे बनाने के लिए हम एक पैन में 6-7 अंजीर और एक बोल मखाना डाल लेंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे और जब ये भून जाए तो उन्हें एक प्लेट में अलग निकाल कर रख देंगे फिर हम इसी पैन में दोवारा से 2 टेबल स्पून सौफ, 2 टी स्पून पॉपी सीट्स, 3-4 साबुद दाल चीनी, 2 टेबल स्पून ड्राइट रोस पैटल्स डाल कर अच्छे से भून लेंगे इन्हें सिर्फ एक से दो मिनट तक हलकी गैस पर ही भूनना है फिर इन्हें एक अलग प्रेट में निकाल देंगे, अब हम इन भूने मसालों में 2 टी स्पून इलाइची पाउडर, 1 टी स्पून केसर डाल देंगे, फिर इन सभी इंग्रीडियन्स को मखाना और अंजीर के साथ एक मिक्स्चर जार में डाल कर पीस लेंगे और फिलिंग के लिए हम लेंगे स्किम मिल्क खोया एक बोल, पाउडर शुगर एस पर यो टेस्ट और ठंडाई मसाला 2 टी स्पून अब हम स्टफिंग के लिए एक पैन लेंगे, फिर इसमें एक बोल खोया डाल कर उसे इस तरीके से क्रश कर लेंगे अब हम स्वाद अनुसार पाउडर शुगर डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर इसमें हम 2 टी स्पून थंडाई मसाला डालेंगे और दोबारा सी से मिक्स कर देंगे बैटर पिप्रेशन के लिए हम लेंगे मैदा एक बोल पाउडर शुगर 2-3 टेबल स्पून बेकिंग पाउडर एक टी स्पून कोको पाउडर एक टेबल स्पून मिल्क एक बोल और वनिला फ्लेवर एक टी स्पून अब हम फिर एक बड़ा बोल में एक बोल मैदा डालेंगे, दो टेबल स्पून पाउडर शुगर, हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर, एक टी स्पून कोको पाउडर, एक बोल मिल्ख डार कर इसे मिला लेंगे फिर इसमें एक कप पाणी भी आड़ करेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें एक टी स्पून वनीला एसेंस आड़ करेंगे और दोबारा से इसे मिला लेंगे अब हम इस बैटर को पैन पर कुछ इस तरीके से फिला लेंगे इसको हम सिर्फ एक साइट से ही सेकेंगे अब हम इसमें ठंडाई मसाला के स्टफिंग को कुछ इस तरीके से फिल कर लेंगे ये देखें दोस्तों हमारी चॉकलेट गुंजिया बनकर तयार है और ठंडाई बनाने के लिए हम लेंगे मिल्क एक कप, ठंडाई मसाला दो टेबल स्पून, खजूर तीन से चार और बर्फ एक बोल अब हम ठंडाई बनाएंगे और इसके लिए सिपसे पहले हम एक मिक्स जजार में एक कप दूर डालेंगे फिर इसमें खजूर का पेस्ट जो हमने खजूर को पीस कर बना लिया था इसको भी डाल देंगे फिर इसमें हम दो टीस्पून ठंडाई मसाला, एक बोल बर्फ का डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये देखें दोस्तों हमारी पूरी रेसिपी यानी चौकले ठंडाई गुंजिया बनकर तयार है ऐसी और भी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल साउजीरो ओल कुकिंग को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जादा से जादा लाइक करें और शेयर करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि ये डिश आपको कैसी लगी धन्यवाद